नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक इम्पॉर्टेंट इशू के बारे में, जो है कि Monetary Policy Committee की अभी जो दिसंबर की मीटिंग हुई है, उस मीटिंग में ये डिसीजन लिया गया है कि जो पॉलिसी रेट है, जिसको हम नॉर्मली बोलते हैं Repo Rate, उसको अनचेंज रखा गया है। इसका मतलब ना तो बढ़ाया गया है ना ही उसको घटाया गया है, एज it is जो पिछली चल रही थी उसी को कंटिन्यू किया गया है। तो क्या-क्या बेसिक्स के ऊपर फोकस किया गया है, एक तो वो समझने की कोशिश करेंगे, और क्या-क्या इश्यूज हैं जिनको जानना ज़रूरी है इस पर्टिकुलर एस्पेक्ट में, जिसमें इन्फ्लेशन को टारगेट करके RBI की MPC जो है वो Repo Rate को डिसाइड करती है। ठीक है, चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। दो आर्टिकल से टोटल, एक में है स्टेइंग पुट, समझते हैं इसमें क्या है मुद्दा। देखो, Monetary Policy Committee जो कि Reserve Bank of India के अंडर में काम करती है, ओके, और देखा जाए तो इसकी दिसंबर की मीटिंग होती है। इस मीटिंग में फाइनल हुआ कि जो Repo Rate चल रही है करंटली 6.5%, उसी को हम कंटिन्यू करेंगे। छः मेंबर्स की ये कमेटी होती है। इस कमेटी में पांच जनों ने कहा जो है वैसे कि वैसे कंटिन्यू करो, एक जो है उन्होंने कहा बोले चेंज करने की ज़रूरत है, हमें पॉलिसी रेट कट करना चाहिए, थोड़ा सा Repo Rate को रिड्यूस करना चाहिए। पर यहाँ पर पाँच ने यस बोल दिया तो मेजोरिटी प्लस में गई, इसका मतलब जो मेंटेन रखना है स्टेटस को वो का वो कंटिन्यू किया है। फोकस किया गया है विड्रॉवल ऑफ अकोमोडेशन में। अकोमोडेशन क्या होता है और विड्रॉवल ऑफ अकोमोडेशन क्या होता है, इसको हम समझते हैं थोड़ा सा बेसिक्स के तौर पे। देखो, जब कभी भी हमें मार्केट में डिमांड को बढ़ाना हो तो उसके लिए हमें मार्केट में लिक्विडिटी को बढ़ाना पड़ेगा। लिक्विडिटी कैसे बढ़ सकती है? हम मार्केट में क्रेडिट को जो है वो सस्ती रेट पर प्रोवाइड करें, लोन जो है ना सस्ती रेट पर प्रोवाइड कर दें। इससे क्या होगा कि लोगों के ऊपर इंटरेस्ट रेट का जो बर्डन है वो रिड्यूस होगा और लोग जो है अपनी ज़रूरतों के हिसाब से लोन लेना स्टार्ट कर देंगे। इससे क्या होगा कि न्यू इन्वेस्टमेंट भी क्रिएट होगा, क्योंकि जो आप उधार लेते हो वो पैसा अल्टीमेटली आ तो रहा है मार्केट में ही ना, ठीक है। अब उस पैसे को आप कहीं ना कहीं इन्वेस्ट करोगे अपने बिजनेस को एक्सपेंड करने के लिए, तो ऐसे में आप कहीं ना कहीं नई जॉब्स क्रिएट कर रहे हो। अब नई जॉब क्रिएट करोगे तो नए लोगों को रोजगार मिलेगा, तो वो ऑटोमेटिकली डिमांड भी करेंगे अपनी खुद की रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल करने में। तो अगर आप यहाँ पर इंटरेस्ट रेट को रिड्यूस कर रहे हो तो आपने डिमांड को बढ़ा दिया ना, आपने इकोनॉमी को सपोर्ट करने की कोशिश की, तो ये अप्रोच होगी अकोमोडेशन वाली अप्रोच। बट ये अप्रोच हमने कब अपनाई थी, RBI ने कब अपनाई थी? जब कोविड के बाद में इकोनॉमी में एक मंदी सी आ रही थी, थोड़ा सा स्लो डाउन था, तब वो अकोमोडेटिव अप्रोच कोविड के बाद में अपनाई गई थी। पर बाद में सब देखा गया कि कहीं ना कहीं मार्केट में लिक्विडिटी बढ़ गई और रूस, दूसरा उधर रूस यूक्रेन की वॉर की वजह से जो सप्लाई चेन थी वो डिसरप्शन में आ गई। कहने का मतलब कि कहीं ना कहीं प्रॉब्लम ये आ गई कि लोगों के हाथ में पैसा तो आ गया, पर वहां पर जो रिक्वायरमेंट थी, डिमांड थी, वो तो बढ़ गई, बट जो सप्लाई थी वो रिड्यूस हो गई। अब सप्लाई में RBI देखो कुछ नहीं कर सकता, आप ध्यान रखना इस बात का।
आप, आप ये कर सकते हो कि इंपोर्ट सस्ते करने के लिए आरबीआई अपनी तरफ से कुछ मार्केट में डॉलर जैसी करेंसीज को फ्लॉट करवा दे, ज़्यादा इन्फ्यूज़ कर दे, बढ़ा सकता है। बाकी सप्लाई को एक्सपेंड करने में सरकारों को ही काम करना पड़ता है। तो ऐसे में सप्लाई साइड कंस्ट्रेंट्स की वजह से डिमांड तो बनी रह गई और सप्लाई हो गई कम, और इसके चलते क्या हो गया, महंगाई बढ़ गई, इन्फ्लेशन बहुत ऊपर जाने लग गई। वैसे देखा जाए तो आरबीआई को सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से इन्फ्लेशन का टारगेट दिया हुआ है चार प्लस माइनस दो परसेंट। इसका मतलब ये कि हमारे यहाँ पर इन्फ्लेशन अगर मैक्सिमम छः परसेंट मिनिमम दो परसेंट तक जाता है तब तक एक टॉलरेंस चलेगी कि हाँ ठीक है, मैनेजेबल है। बट टारगेट क्या है कि चार परसेंट आप रखोगे इन्फ्लेशन को। तो ये परिस्थितियाँ क्या शो करती हैं? ये परिस्थितियाँ ये शो करती हैं कि कहीं ना कहीं ये जो इन्फ्लेशन का इशू है इसको अभी भी हैंडल करना आरबीआई के लिए एक चैलेंजिंग टास्क है। उसके चलते ये Repo Rate को मेंटेन रखा गया है और Repo Rate को मेंटेन करके कर रखा गया है। अब इसको बढ़ाना तो देखो ज़्यादा पॉसिबल हो नहीं सकता, क्योंकि अगर आरबीआई ज़्यादा Repo Rate बढ़ाएगी ना, ध्यान सब समझना, अगर एमपीसी ये डिसाइड कर लेती कि Repo Rate को बढ़ा दिया जाए तो उसके चलते नुकसान ये हो जाता है कि मार्केट में लिक्विडिटी की कमी आती फिर, और लिक्विडिटी कमी कहीं ना कहीं फिर बेरोजगारी भी लेकर के आती है और थोड़ा सा प्रॉब्लम आती है। अगर हमें डेवलप्ड इकोनॉमी बननी है तो हमें क्रेडिट को तो एक्सपेंड करना पड़ेगा। दुनिया की बड़ी बड़ी इकोनॉमीज जो हैं वो क्रेडिट पे चलती हैं, तो क्रेडिट वाला कॉन्सेप्ट, लोन वाला जो कॉन्सेप्ट है ना, उसको तो हमें मेंटेन रखना जरूरी है। बट यस, अभी इन्फ्लेशन कहीं ना कहीं बनी हुई है, ख़त्म नहीं हो रही है, इसलिए ये विड्रॉल ऑफ अकोमोडेशन की अप्रोच लेकर के चल रही है एमपीसी। ठीक है, Repo Rate जनरल रेट होती है जिसपे बैंक आरबीआई से पैसा उधार लेते हैं जिस इंटरेस्ट रेट पे। अब बैंकों को उधार लेने में अगर ज़्यादा ब्याज देना पड़ेगा, सीधी बात, अगर Repo Rate बढ़ती है और अगर घटती है तो कम देना पड़ेगा, तो उसका असर फिर वो अपने खुद के लेवल पे जो लोन देते हैं उन पे भी तो पड़ेगा ही ना। बस यही तरीका होता है, यही एक चेन, चेन का एक प्रोसेस होता है जिसमें आरबीआई अपनी मॉनेटरी पॉलिसी के थ्रू रेगुलेट करता है लिक्विडिटी को, जो कि मार्केट में अभी चल रही है। तो फिलहाल टारगेट ये है कि जो रेट चल रही है उसी को हम कंटिन्यू करेंगे और Repo Rate को हम रिड्यूस नहीं करने वाले हैं। ठीक है, अभी देखा जाए तो हमारे आरबीआई के गवर्नर शक्तिकांत दास जी, उन्होंने ये कहा है कि पॉलिसी जो है वो एक्टिवली डिसइन्फ्लेशनरी हो रही है। That means देखो टारगेट है कि चार परसेंट तक इन्फ्लेशन रेट रह जाए, ठीक है, इससे ऊपर छः परसेंट की नो डाउट रेंज है, पर रखनी तो चार पे ही है ना। इस तक जब तक नहीं आ जाती है तब तक बोला हमें कहीं ना कहीं Repo Rate को मेंटेन करके चलना पड़ेगा, और वही चीज़ यहाँ पे बताई जा रही है। ठीक है, पिछले कुछ समय की अगर बात करें, पिछले कुछ महीनों की बात करें ना, तो देखो Repo Rate इन्फ्लेशन कंट्रोल हुई है। जैसे कि जुलाई दो हज़ार तेईस की बात करें तब इन्फ्लेशन रेट थी seven point four four percent. अब आप देख लो अपर रेंज है ना छः परसेंट, उससे भी ऊपर गई ना।
उससे रिड्यूस होकर के ये अक्टूबर में 4.87% पे आ गई। कहीं ना कहीं थोड़ा सा कंट्रोल में आई है। अच्छा, हमारे यहाँ पर इन्फ्लेशन कैलकुलेट करने का तरीका क्या है? देखो, इंडेक्सेस लिए जाते हैं। इंडेक्सेस का मतलब एक ऐसा पैरामीटर जिसमें आप डिफरेंट डिफरेंट आइटम्स जो मार्केट में डिमांड में रहते हैं, कंज्यूमर कंज्यूम करते हैं, चाहे फिर वो आप कह सकते हो ड्यूरेबल भी हो सकते हैं, फूड, फ्यूल, कुछ भी हो सकता है। तो उसके बेसिस पर आप क्या करते हो कि उनकी वैल्यूज़ देखते हो, उनका प्राइस, वैल्यू नहीं प्राइस, एक्चुअल में प्राइस देखते हो कि पिछले साल कितना था, अब की बार कितना है। तो ऐसे करके जब सारे जितने आइटम आपने इस पर्टिकुलर इंडेक्स के अंडर ले लिए, उन आइटम्स के पिछले साल की प्राइस और अब के साल की प्राइस को जब कंपेयर किया तो आपको आइडिया लग जाएगा कि वो महंगा हुआ है कि सस्ता। तो महंगा अगर हो रहा है तो वो हो गया आपका इन्फ्लेशन। इन्फ्लेशन का एक तरीका तो प्राइस के हिसाब से हो गया। अब इसका एक दूसरा तरीका भी आप समझ लो कि इन्फ्लेशन का मतलब एक्चुअल में ये होता है कि आपके, आपकी जो करेंसी है ना उसकी वैल्यू डाउन चली गई। मतलब ये कि एक पेन पिछले बार पाँच रुपए का आता था, अब वही पेन सात रुपए का आने लग गया, पाँच की जगह सात रुपए का हो गया। अब आप देखो कि चीज़ तो वही आ रही है ना, पेन तो एक ही है, पर आपकी करेंसी कितनी लग रही है, दो रुपए एक्स्ट्रा। इसका मतलब करेंसी कहीं ना कहीं कमज़ोर हुई है उस पेन के कंपैरिजन में। तो इन्फ्लेशन का मतलब ये भी होता है, जिसको हिंदी में बोलते हैं मुद्रास्फीति। स्फीति का मतलब डिक्लाइन करना, आपकी करेंसी की वर्थ है वो डिक्लाइन कर गई। उसके पीछे कहीं ना कहीं बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं। Okay, so the point is कि इन्फ्लेशन अभी कंट्रोल आती हुई दिखाई दे रही है, और सबसे बड़ी जो हेडेक वाली बात है वो है फूड इन्फ्लेशन। ठीक है ना, फूड इन्फ्लेशन जुलाई में ग्यारह पॉइंट पाँच एक परसेंट पे थी, जो कि बढ़ गई अब छः पॉइंट छः एक परसेंट पे आई है, जो कि ठीक बात है। वहीं उसमें फूड में भी वेजिटेबल देख लो, सीरियल्स भी देख सकते हो, दाने और ये सारे, अनाज, ये सारा, ठीक है। इसके अलावा अगर आप इस कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स के बेस पे जो हेडलाइन इन्फ्लेशन आती है, जो ओवरऑल इन्फ्लेशन आती है, उसमें से फूड और फ्यूल को माइनस कर दो आप। फूड और फ्यूल का मतलब हो गया जो वॉलेटाइल कंपोनेंट्स है आपकी, जो बास्केट है, डिमांड बास्केट है, क्योंकि देखो खाने के भाव है ना वो भी बहुत जल्दी चेंज होते हैं। सिमिलरली दूसरी तरफ आप नज़र डालोगे तो ये आपके क्या नाम है इसका, फ्यूल है, उसके भाव भी बहुत जल्दी चेंज होते हैं, वॉलेटाइल रहते हैं। कारण क्या है? क्योंकि ये कहीं ना कहीं डिमांड और सप्लाई बहुत ज़्यादा क्विकली चेंज होती है। यूक्रेन रशिया वॉर हो गया, ग्रेन के महंगाई बढ़ गई। उधर रशिया पे सैंक्शंस लगा दिए वेस्टर्न कंट्रीज ने, तो उसके चलते रशिया को तेल बेचना पड़ रहा था सस्ते में, पर इंडिया तो चलो, इंडिया ने तो चलो ठीक है कि नेगोशिएट करके सस्ते में तेल ले लिया, बाकी तो कहीं ना कहीं इंटरनेशनल मार्केट में बहुत महंगाई बढ़ी हुई है ना। पाकिस्तान की इकोनॉमी कितने बुरे तरीके से बर्बाद हो रखी है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं कोर इन्फ्लेशन है ना वो अभी भी स्टेडी है, मतलब स्टेडी डिक्लाइन पे है। That means ये भी थोड़ा सा एक पॉजिटिव सिग्नल है। तो ये एक चीज़ क्या हो रही है कि कहीं ना कहीं हेडलाइन इन्फ्लेशन जिसमें फूड और फ्यूल भी इंक्लूडेड है, और उसमें से फूड और फ्यूल को इंक्लूड एक्सक्लूड कर दोगे तो कोर इन्फ्लेशन आएगी, तो वो भी आपकी डिक्लाइनिंग ट्रेंड पे आ रही है। तो कहने का मतलब ये चीज़ शो होती है कि इन्फ्लेशन कहीं ना कहीं अंडर कंट्रोल है।
बट वहीं दूसरी तरफ हम थोड़ा सा सिचुएशन को समझें। सिचुएशन कैसे है, फूड की अगर बात करें तो भाई सीधी बात है, मॉनसून डिपेंडेंट हमारी एग्रीकल्चर है। इस साल का मानसून अच्छा नहीं था, अगले साल पता नहीं कैसा क्या रहने वाला है, क्योंकि बताया जा रहा है कि 2024 के जनवरी महीने तक, मतलब अभी दो महीने, अल नीनो इफेक्ट डोमिनेट करने वाला है। और अल नीनो का मतलब ये हो गया, आप इसका अगर सीधी सी बात करें, मानसून इसको, मानसून को वीक कर देता है अल नीनो। अल नीनो का मतलब होता है abnormal, abnormal heating of eastern, eastern portion of southern Pacific Ocean, ठीक है, जो कि साउथ अमेरिका के पेरुवियन कोस्ट के आसपास वाले एरिया की हम बात कर रहे हैं। तो वहां क्या होता है, कहीं ना कहीं टेम्परेचर बढ़ जाता है ना, तो वहां लो प्रेशर बनने की वजह से हवाएं उधर गस्ट कर जाती हैं, उधर मूव कर जाती हैं, और हमारा फिर मानसून वीक पड़ जाता है। तो ऐसे में अल नीनो इफेक्ट कहीं ना कहीं थोड़ा सा प्रॉब्लम क्रिएट करने वाला है। वहीं दूसरी तरफ अभी रबी की सीजन की अगर बात करें, रबी की सीजन अब आपको पता है बुआई हो चुकी है, कटाई होगी लगभग फरवरी मार्च अप्रैल में। तो उसमें भी कहीं ना कहीं सवाल ये आ रहे हैं कि रबी की सीजन में नो डाउट मानसून का इतना रोल नहीं है, बट यस इनडायरेक्ट रोल है। कैसे कि मानसून सीजन में अगर आपको रेनफॉल कम रिसीव होता है तो उसी रेनफॉल के पानी को आप स्टोर करते हो आपके वाटर रिजर्वायर्स में। अब सीधी बात है, रेनफॉल ही कम आया तो वाटर रिजर्वायर में भी पानी की कमी होगी, पानी कम है तो इसका मतलब इरिगेशन फैसिलिटी आपकी कम होगी, और रबी की क्रॉप है वो सारी इरिगेशन बेस्ड होती है। तो इस तरीके से आपकी फूड प्राइसेस कहीं ना कहीं बढ़ने का एक कंसर्न मेंटेन्ड है। तो इस वजह से आरबीआई ने डिसाइड क्या किया है कि हम अभी पॉलिसी रेट को कट नहीं करेंगे, जो साढ़े छः परसेंट है Repo Rate उसी को हम कंटिन्यू करने वाले हैं। ठीक है, फिर बात आती है, ये तो हो गया इन्फ्लेशन का पूरा, I guess आपको समझ में आया होगा। फिर बात करते हैं हम कि सेंट्रल बैंक की तरफ से जो स्टेटमेंट अभी MPC meeting के बाद में दिए गए हैं उसमें इकोनॉमी को लेकर के, देखो बात ऐसी है, प्राइवेट कंजम्पशन है वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा कंसर्निंग है। अभी भी हमारी इंडिविजुअल जो डिमांड है वो इतनी ज़्यादा बढ़ी नहीं है, बट यस शहरों में थोड़ी सी डिमांड बढ़ने लगी है और आशा है कि गाँव में भी अब डिमांड थोड़ा थोड़ा बढ़ना स्टार्ट हो जाएगी। एक चीज़ हमेशा ध्यान रखना, जब तक गाँव में डिमांड स्ट्रांग नहीं बनेगी इंडियन इकोनॉमी उतना पुश नहीं ले पाएगी, क्योंकि हमारी अभी भी, अभी 2021 का सेंसस पता नहीं है कब करेंगे, अभी बहुत डिले हो रहा है। ठीक है, 2021 का सेंसस अगर हो जाता तो, तो थोड़ा क्लियर डेटा आ जाता, बट 2011 सेंसस के अकॉर्डिंग अगर देखें तो हमारा 70% पॉपुलेशन जो है वो गांव में रहता है भाई, और 70% लोगों की डिमांड अगर नहीं बढ़ रही है, उनसे डिमांड नहीं आ रही है, तो आप कैसे इकोनॉमी को राइज होते हुए देख सकते हो? समझे बात को? तो कहने का मतलब एक तो प्राइवेट डिमांड है, प्राइवेट कंजम्पशन है, वो थोड़ा बढ़े। दूसरी बात ये आ रही है कि एक्सपोर्ट है ना वो थोड़ा ठंडा पड़ा है। क्यों जी? क्योंकि वेस्टर्न इकोनॉमीज जिनको हम बेच करके पैसा कमाते हैं ना, वहाँ पर इकोनॉमी कहीं ना कहीं स्लो डाउन में है।
अब वहाँ पर इकोनॉमी स्लो डाउन है, that means लोगों के पास पैसा नहीं है, पैसा नहीं है तो वो खरीदेंगे क्या, कुछ खरीदेंगे नहीं तो हम बेचेंगे क्या, बेचेंगे नहीं तो हम पैसे वाले कैसे बनेंगे, तो ये प्रॉब्लम है। फिर भी आरबीआई ने अपनी तरफ से एक बात कही है कि भाई हमारी जो ग्रोथ रेट है वो कहीं ना कहीं साढ़े छः परसेंट की हमने देखी थी जीडीपी की ग्रोथ रेट, पर अब बोलो ओवरऑल इस दो हज़ार तेईस चौबीस के फाइनेंशियल ईयर में बोला हमारी जीडीपी ग्रोथ रेट सात परसेंट अचीव हो जाएगी। तो ये एक थोड़ी अच्छी बात है। कुल मिलाकर के बात ये बताई जा रही है कि ये जो ग्रोथ इन्फ्लेशन ट्रेजेक्ट्री है ये दोनों कहीं ना कहीं एक दूसरे को रेसिप्रोकेट करते हुए दिखाई देते हैं। कैसे? देखो सीधी बात है, इन्फ्लेशन अगर बढ़ती है ना, डिमांड अगर बढ़ी, सप्लाई अगर बढ़ी नहीं, ध्यान से समझना, डिमांड अगर बढ़ी सप्लाई अगर बढ़ी नहीं, तो उसके इसमें महंगाई जाएगी स्काई रॉकेटिंग। ठीक है, अब उसको कंट्रोल करने के लिए फिर आरबीआई जैसे बैंक्स हैं वो क्या करते हैं, इन्फ्लेशन रेट को कंट्रोल करने के लिए अपने इंटरेस्ट रेट को बढ़ा देते हैं। इंटरेस्ट रेट को बढ़ा दिया, इसका मतलब लोगों के हाथ में पैसे की कमी, पैसे की कमी तो डिमांड कम, डिमांड अगर कम हो गई तो मान के चलो कहीं ना कहीं इकोनॉमी को ये डेंट पहुंचाएगी। अब यहाँ पर इशू ये है कि ये महंगाई जो है वो डिमांड ड्रिवन नहीं है हमारे देश में। हमारे देश में डिमांड ड्रिवन महंगाई नहीं थी, ये पिछली जो थी ये थी सप्लाई ड्रिवन। अब सप्लाई के ऊपर देखो बैंक को, पॉलिसी मेकर्स को इफेक्टिवली काम करने की ज़रूरत होती है। आई बात समझ में? तो एक तरफ तो फिस्कल पॉलिसी है जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया या गवर्नमेंट्स की तरफ से बनती है, एक तरफ मॉनेटरी पॉलिसी है जो कि सेंट्रल बैंक बनाता है। दोनों के बीच में एक बैलेंस बने, दोनों मिल बैठ करके बातचीत करके काम निकालें, तब इंडियन इकोनॉमी अच्छी प्रोग्रेस करती है। और इसी चीज़ पे फोकस भी किया जा रहा है। सेंट्रल गवर्नमेंट और आरबीआई इन टेंडम काम कर रहे हैं बातचीत कर करा करके, और यही इकोनॉमी के लिए अच्छी बात भी है। आई बात समझ? चलें आगे, वन सेकेंड। अगला जो आर्टिकल है वो भी सेम कंटेंट से रिलेटेड है, एक दो पॉइंट्स ऐड होंगे, बाकी रिपीट होने वाले हैं। देख लेते हैं इसमें क्या क्या एडिशन हम कर सकते हैं। अ कंटिन्यूइंग पॉज, आर्टिकल को लिखा धर्म कीर्ति जोशी जी ने और पंखुड़ी टंडन जी ने। मुद्दा आपको पता ही है क्या है। यहाँ पर हमें देखने वाली बात है कि ये जो स्टैंड लिया है आरबीआई ने कि हम Repo Rate को चेंज नहीं करने वाले, तो इसके पीछे क्या कारण है। सबसे पहला कारण तो इन्फ्लेशन का बताया है जो ऑलरेडी मैं आपको एक्सप्लेन कर चुका हूँ, ठीक है। इसमें मुझे नहीं लगता कि एडिशनल आपको कुछ बताने की ज़रूरत है, जस्ट आपको खुद से पढ़ लेना है। PDF है वो मैंने शेयर कर दिया Telegram Channel पे एडवांस में, ठीक है, तो ये आप खुद से कर लेना, ठीक है जी। फिर दूसरी बात आती है अल नीनो वाला केस मैं आपको समझा ही चुका हूँ, ठीक है, पहले ही। चलो, तो इन्फ्लेशन वाली तो मुझे नहीं लगता आपको समझाने की ज़रूरत है। दूसरा केस आ रहा है यहाँ पर कि जो सेंट्रल बैंक्स हैं जैसे यूएसए का सेंट्रल बैंक है, वहाँ का फेडरल रिजर्व और यूरोपियन सेंट्रल बैंक है ही, ये अभी भी कहीं ना कहीं थोड़ा और लंबा खींचने वाले हैं अपनी इंटरेस्ट रेट को बढ़ा करके। ये एंगल क्या है इसको थोड़ा यहाँ पे मैं समझाता हूँ। देखो होता क्या है, आज हम दुनिया से कनेक्टेड इकोनॉमीज में से एक है। 1991 में एलपीजी पॉलिसी अडॉप्ट जब हमने की थी तो हम दुनियादारी से बहुत ज़्यादा अच्छे से कनेक्ट हुए, जिसमें हमने इंपोर्ट भी किया और आज हम एक्सपोर्ट करने की भी सोचते हैं। खुद की इकोनॉमी को 2047 तक हम डेवलप्ड भी करने की सोच रहे हैं, तो वो एक्सपोर्ट ओरिएंटेड करना चाह रहे हैं, ठीक है। तो ऐसी परिस्थितियों में अगर यूएसए या फिर यूरोपियन सेंट्रल बैंक्स के द्वारा अगर वहाँ पर रेट बढ़ा दी जाती है तो इसका मतलब क्या होगा, आप थोड़ा इक्वेशन को समझना कि किस तरीके से इन बैंकों की बढ़ाई हुई इंटरेस्ट रेट हमारे ऊपर असर डालती है। भाई सिंपल सी बात है, अगर यूएसए के फेडरल बैंक के द्वारा इंटरेस्ट रेट बढ़ाई गई तो सीधी बात है कि मार्केट में डॉलर्स की सर्कुलेशन, सीधी बात है वो इंटरेस्ट रेट क्यों बढ़ाएंगे, डेफिनेटली इन्फ्लेशन को कंटेन करने के लिए, क्योंकि उनके भी लोकल टारगेट्स क्या हैं, इन्फ्लेशन को कंटेन करना है, ठीक है। तो वहाँ पर जो मेथड है उस मेथड के बेसिस पर अगर देखें तो वो लोग अपनी Repo Rate बढ़ा करके रखते हैं, पॉलिसी रेट बढ़ा करके रखेंगे अगर इन्फ्लेशन बढ़ी हुई है, जो कि अभी बढ़ी हुई है। कारण कि आज चलो हमें तो सस्ते, आप जो जिस रेट पे तेल खरीद रहे हो, पेट्रोल डीजल, वो बाकी कंट्रीज के कंपैरिजन में बहुत सस्ता है, कारण कि हम रशिया से डिस्काउंटेड रेट पे खरीद पा रहे हैं। वहीं वेस्टर्न कंट्रीज की अगर बात करें तो वहां पर कहीं ना कहीं अब ये प्रॉब्लम चल रही है, क्योंकि रशिया पर उन्होंने सैंक्शंस लगा रखे हैं, और रशिया पे सैंक्शंस लगाने का मतलब क्या हो गया कि जो यूरोप सस्ते में गैस खरीदता था रशिया से, यूएस खुद खरीदता था गैस रशिया से, वो सप्लाई रुकी हुई है। वो अगर रुकी तो सीधी बात है सप्लाई रुकी तो महंगाई बढ़ी, क्योंकि डिमांड मोर और लेस आपकी मेंटेन्ड है। दूसरी बात, जिस अकोमोडेटिव स्टांस की हमने आरबीआई की तरफ से बात की कि Repo Rate को कम किया गया था कोविड के बाद में, सेम काम यूएसए के बैंकों ने भी किया था। यूएसए की सेंट्रल गवर्नमेंट, फेडरल गवर्नमेंट जो है उसके द्वारा ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स खर्च किए गए थे लोगों को पैसा देने के लिए कि कैसे भी करके डिमांड को हम थोड़ा सा अप अपराइज करें। अब उधर डिमांड तो राइज हो गई, पर रशिया यूक्रेन वॉर की वजह से ये इश्यूज आ गए, जिसकी वजह से सप्लाई गई डाउन। हमसे ज़्यादा बर्बाद हो गई ये वेस्टर्न कंट्रीज। इन्फ्लेशन आठ आठ परसेंट की इन्फ्लेशन रेट जो इन्होंने अपनी ज़िंदगी में नहीं देखी थी, मतलब अभी जो जनरेशन चल रही है, कहाँ वहाँ पर दो परसेंट के लगभग इन्फ्लेशन चलती है, कहाँ आठ परसेंट, आप इमेजिन करो चार गुना महंगाई बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है। तो ऐसी परिस्थितियों में वहाँ पर फेडरल बैंक्स, ये सेंट्रल बैंक्स के द्वारा भी इंटरेस्ट रेट बढ़ा दी गई। अब इंटरेस्ट रेट अगर बढ़ेगी ना तो भाई सीधी बात है मार्केट में डॉलर और यूरोपियन सेंट्रल बैंक अगर इंटरेस्ट रेट बढ़ाएगा तो मार्केट में यूरो की कमी आएगी, जो करेंसी सर्कुलेशन है वो रिड्यूस होगा। और सीधी बात है हमारे यहाँ पर जो इन्वेस्टमेंट आता है इंडिया में, आप समझना इंडिया में जो इन्वेस्टमेंट आता है वो आता किस फॉर्म में है, डॉलर और यूरो के फॉर्म में, और वही अगर सर्कुलेशन में कम हो गया तो इसका मतलब इन्वेस्टमेंट भी डाउन जाएगा कि नहीं। सेम थिंग हैपेंड, यही हुआ है। आई बात समझ में? अब अगर मार्केट में डॉलर का इन्वेस्टमेंट या यूरो का इन्वेस्टमेंट कम आया तो हमें कहीं ना कहीं प्रॉब्लम आएगी। कैसे कि हम हमारे देश में अगर रुपए के सर्कुलेशन को मोर और लेस मेंटेन करके चल रहे हैं और डॉलर की सर्कुलेशन हमारी इकोनॉमी में कम हो गई, तो अब आप देखो जिस चीज़ की कमी होती है उसकी वैल्यू बढ़ जाती है। तो यहाँ पर डॉलर की सर्कुलेशन कम और रुपए की सर्कुलेशन ज़्यादा, तो अब आप समझ लो रुपया जो है वो डॉलर के कंपैरिजन में छोटा पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा, पड़ गया छोटा। तो इस तरीके से क्या हो जाता है कि कहीं ना कहीं डॉलर हो गया स्ट्रांग, डॉलर हो गया स्ट्रांग तो रुपया हो गया डेप्रिशिएट। अब हम कुछ भी इंपोर्ट करेंगे तो हमें ज़्यादा महंगी चीज़ें खरीदनी पड़ेगी, क्योंकि एक डॉलर जहां पिचहत्तर रुपये का था वो एक डॉलर पिचासी रुपये का हो गया, तो रुपये दस आपको एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे। तो महंगाई इसी से तो बढ़ गई। ऐसी परिस्थितियों में फिर आरबीआई को भी इन सेंट्रल बैंक्स को फॉलो करना पड़ता है, क्योंकि हम कहीं ना कहीं इनसे कनेक्टेड हैं। और ऐसे में फिर हमारे आरबीआई के द्वारा भी क्या किया जाता है, इंटरेस्ट रेट को बढ़ाया जाता है, जिससे कि रुपए की सर्कुलेशन को भी रिड्यूस किया जा सके। और इससे क्या होगा कि डॉलर की सर्कुलेशन भी कम, रुपए की सर्कुलेशन भी कम, तो रुपी कहीं ना कहीं स्टेबल रह पाएगा। तो पहला काम तो आरबीआई मनी एब्जॉर्प्शन का करता है, लिक्विडिटी एब्जॉर्प्शन का करता है, जो कि Repo Rate के थ्रू कर सकता है, पहला काम तो। और Repo Rate के थ्रू करना भी कहीं ना कहीं चैलेंजिंग टास्क है। कैसे चैलेंजिंग है, सिंपल बात है कि आरबीआई ने तो इंटरेस्ट रेट बढ़ा दी, पर बैंक या फिर जो एनबीएफसीज हमारे मार्केट में जो लोन देने वाली इंस्टीट्यूशंस है ना, वो इंटरेस्ट रेट नहीं बढ़ाती। वो ये सोचती हैं कि हमारा, हम थोड़ा इंटरेस्ट रेट कम रखेंगे तो दूसरे की बजाय लोन हम ज़्यादा एक्सटेंड कर पाएंगे, ज़्यादा हम ब्याज कमा पाएंगे। तो इसके चक्कर में जो एक ट्रांजिशन वाला मैकेनिज्म होता है ना, पॉलिसी ट्रांसमिशन जिसको बोलते हैं, कि आरबीआई ने जो चेंज किए वो ग्राउंड लेवल पे इफेक्ट दिखाएं, वो कहीं ना कहीं वीक पड़ जाते हैं। तब आरबीआई दूसरे इंस्ट्रूमेंट्स काम में लेने लग जाता है, जैसे कि एक तो आपका डायरेक्ट बताता हूं मैं आपको, इंक्रीमेंटल सीआरआर। इंक्रीमेंटल सीआरआर का मैंने डेफिनेशन अभी शेयर किया था, अगर आप टेलीग्राम पे जो ज्वाइंट हो तो। उसमें सीधी बात क्या आती है कि सीआरआर एक ऐसा परसेंटेज होता है, ऐसा रेट होता है जो कि कैश रिजर्व रेशियो, जो कि जो भी बैंक है उनकी जो टोटल जो एक तरीके से जो डिपॉजिट्स है ना, उनका अगर नेट निकाल लिया जाए, ठीक है, उसका एक पर्टिकुलर परसेंटेज होता है जो कि उनको निकाल करके और आरबीआई के साथ डिपॉजिट करके रखना पड़ता है। जो अपनी net demand and time liabilities है बैंक्स की, एनडीटीएल, उसका एक पर्टिकुलर परसेंटेज है जो कि बैंकों को अपने खुद के डिपॉजिट्स में से निकाल करके आरबीआई के पास में स्टोर करके रखने होते हैं कि कल को ना अगर थोड़ी बहुत अगर लापरवाही का काम हो, कोई बर्बादी का काम हो, तो पैसा निकाल करके आप वहां से बच सको। वहीं दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो आरबीआई ने इस सीआरआर को इंक्रीमेंटल सीआरआर के तौर पे बनाया। इंक्रीमेंटल सीआरआर का मतलब क्या हो गया कि जिस तरीके से जरूरत पड़ेगी तो उसको परसेंटेज वाइज बढ़ा दिया जाएगा, और जैसे ही बैंकों के पास में एक्सेस लिक्विडिटी जो है वो स्टोर हो जाएगी आरबीआई के पास आकर के, तो उसके बाद में आरबीआई ऑटोमेटिकली उस इंक्रीमेंटल सीआरआर को हटा करके केवल सीआरआर लगा देगा, कैश रिजर्व रेशियो। इससे क्या हो गया कि आरबीआई बैंकों के पास में जो एक्सेस लिक्विडिटी है उसको एब्जॉर्ब कर लेता है। ओपन मार्केट ऑपरेशन में आरबीआई क्या करता है कि बैंकों के अब ये जो बैंक के सॉरी गवर्नमेंट के कई जो प्रोजेक्ट्स होते हैं उनके बॉन्ड है ना वो रिलीज कर देता है आरबीआई गवर्नमेंट के साथ मिलकर के। और बॉन्ड रिलीज करने से फायदा क्या होगा कि मार्केट में अगर पैसा ज़्यादा है तो बॉन्ड रिलीज करके और मार्केट से पैसा एब्जॉर्ब कर लिया जाता है, लोग जो है वो बॉन्ड ले लेते हैं और अपना पैसा इन्वेस्ट कर देते हैं बदले में कुछ फायदे के, ठीक है। तो इस तरीके से भी मार्केट से लिक्विडिटी को एब्जॉर्ब करने का ये ओपन मार्केट अप्रोच काम में लिया जाता है। तो कुल मिलाकर के अगर देखा जाए तो इन अप्रोचेस को भी आरबीआई फिर फॉलो करता है जब पॉलिसी ट्रांसमिशन प्रॉपर नहीं होता है। तो, तो ये सिचुएशन क्या शो करती है, कहीं ना कहीं आरबीआई ने ये सारे टूल्स जो हैं वो अप्लाई किए हैं। तो ये एक दूसरा पॉइंट आपको समझ में आना चाहिए कि यूएस और यूरोपियन यूनियन के जो सेंट्रल बैंक्स हैं उनकी पॉलिसीज़ का क्या असर पड़ता है हमारे देश की पॉलिसीज़ पर। फिर आगे बताया जा रहा है कि एस एंड पी ग्लोबल के अकॉर्डिंग अगर देखें, ये क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है, तो इसके द्वारा ये कहा जा रहा है कि लग नहीं रहा है कि आने वाले छः महीनों तक भी ये जो सेंट्रल बैंक्स हैं, है ना, फेडरल रिजर्व हो या यूरोपियन सेंट्रल बैंक हो, ये इंटरेस्ट रेट रिड्यूस करने वाले हैं कि बोलो दूर दूर तक नहीं लग रहा है, ठीक है। फिर आगे बताया जा रहा है ये सेंट्रल बैंक्स का मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया करेंसी का रिलेशन, ठीक है। रुपी डेप्रिसिएशन पिछले साल जितना होना चाहिए था उससे हम बच भी गए। अच्छा, करेंसी डेप्रिसिएशन से निकलने का तरीका बड़ा एक इंटरेस्टिंग पॉइंट है, वो कैसे? देखो आरबीआई के पास में एक रिजर्व होता है जिसको बोलते हैं forex, foreign exchange reserve, RBI maintain करके रखता है इसको, ठीक है। ये फॉरेक्स का लेवल आपके पास में अभी फिलहाल इंडिया की बात करें तो शायद पौने छः सौ या फिर छः सौ बिलियन डॉलर के लगभग हमारा फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व है, ठीक है। तो ऐसे में अब मैंने आपको बताया था ना कि किस तरीके से रुपी जो है वो डॉलर या फिर दो कोई भी एक्सटर्नल करेंसी के कंपैरिजन में रिड्यूस या वीक हो जाता है तो उसको रुपी डेप्रिसिएशन बोलते हैं, कमज़ोर हो जाता है। तो उस डेप्रिसिएशन से बचने का एक तरीका तो मैंने बताया कि रुपी की लिक्विडिटी को आप एब्जॉर्ब कर लेते हो इंटरेस्ट रेट बढ़ा करके। वहीं दूसरी तरफ एक और तरीका है कि आप अपने मार्केट में डॉलर के सर्कुलेशन को बढ़ा दो। पर डॉलर के सर्कुलेशन बढ़ाने के लिए हमें क्या सोचना पड़ता है कि यूएसए की तरफ से कितना इंटरेस्ट रेट रिलीज किया जा रहा है जिससे कि लोगों के हाथ में पैसा है और वो फिर इंडिया में इन्वेस्ट करने के लिए पैसा भेजें। पर यूएसए के फेडरल रिजर्व के अलावा हमें तो सोल्यूशन निकालना है ना, तो हमारे पास में फॉरेक्स जो है ना उसमें से पैसा हम मार्केट में रिलीज कर देते हैं। उसका तरीका क्या होता है कि हाँ भाई डॉलर मार्केट में रिलीज कर दिया, उसके बदले में रुपी जो है वो एब्जॉर्ब कर लिया। भाई सीधी बात है, एक डॉलर बराबर अस्सी रुपये या सौ अस्सी रुपये पिचासी रुपये जितना भी हो रहा है उसके हिसाब से डॉलर दे दो और उल्टा मार्केट से एब्जॉर्ब कर लो जो रुपी है कन्वर्ट करवा करके। तो इस तरीके से भी लिक्विडिटी मेंटेन की जा सकती है। तो ये काम भी आरबीआई करता है, ठीक है जी। इसके अलावा ट्रांसमिशन वाली बात मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ आपको कि किस तरीके से ट्रांसमिशन जो है वो सही नहीं होगा। मई 2022 से लेकर के फरवरी 2023 तक लगभग ढाई परसेंट Repo Rate बढ़ा दी है। 250 बेसिस पॉइंट का मतलब 2.5% इंटरेस्ट रेट आपकी बढ़ी है।
पर बोले सही मायने में देखा जाए तो ये लेंडिंग एजेंसीज है ना, बैंक है, एनबीएफसीज हैं, बोले ये प्रॉपरली काम ही नहीं कर रहे हैं, ये प्रॉपर ट्रांसमिशन नहीं देते हैं। आरबीआई के द्वारा फिर कोशिश ये की जाती है कि एक प्रॉपर अमाउंट मेंटेन, जो आप जानते हो ना लिक्विड एडिक्वेट रेशियो, ठीक है, जिसमें ये कहा जाता है लिक्विडिटी एडिक्वेट एडिक्वेसी रेशियो, जिसमें ये कहा जाता है कि बैंकों को और एनबीएफसीज को अपना एक पर्टिकुलर अमाउंट जो है खुद के साथ मेंटेन करके रखना होगा, जिससे कि वो मार्केट में लोन एक्सटेंड कर रहे हैं ना, वो लोन अगर बर्बाद भी हो जाए तो अपने इन्वेस्टर को या फिर जो डिपॉजिटर्स हैं उनको समय पे टाइम पे पैसा दे सकें। ये एक पर्टिकुलर अमाउंट बैंकों को अपने पास में रखना होता है। तो आरबीआई फिर इस तरीके की टूल भी यूज़ करता है कि भाई ठीक है, आप अगर लिक्विडिटी एडजस्टमेंट रेशियो या लिक्विडिटी एडिक्वेसी रेशियो की हम बात कर रहे हैं, वो अगर बढ़ा दिया जाता है आरबीआई के द्वारा तो भी बैंक कहीं ना कहीं मार्केट में ज़्यादा पैसा एक्सटेंड नहीं कर पाएंगे। कैसे? क्योंकि ज़्यादा पैसा अगर वो लोन के तौर पे बैंक दे देते हैं ना, तो उसके चक्कर में फिर उनको अपना ज़्यादा ये जो लिक्विडिटी एडिक्वेसी रेशियो है ये बढ़ा करके रखना पड़ेगा, तो उनको स्टोर में भी अमाउंट ज़्यादा रखना पड़ेगा, तो वो लोन देने से कतराएंगे। क्योंकि फिर आरबीआई भी फिर टूल तो अपनाएगा ही ना। अगर Repo Rate से ही काम हो जाता, Repo Rate आरबीआई ने बढ़ा दी भाई, ढाई परसेंट बढ़ा दी, अब बैंक या एनबीएफसी नहीं बढ़ाते हैं तो फिर आरबीआई को फिर डिफरेंट टूल्स पे रिलाई करना पड़ता है। ठीक है, इंक्रीमेंटल कैश रिजर्व को ऑलरेडी बता चुका हूँ, ओपन मार्केट का कॉन्सेप्ट मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ। तो इस तरीके से आरबीआई जो है वो अपने टूल्स को यूज करता है। अब देखो बात ऐसी है कि फिलहाल आरबीआई टारगेट लेकर के चल रहा है कि जो चल रहा है उसको मेंटेन रखा जाए, आगे देखा जाएगा अगर इन्फ्लेशन सही तरीके से कंट्रोल में आती है तब समय बताएगा। पर आपको अचंभा तो होगा डेफिनेटली, पर आप एक चीज़ देखेंगे कि हमारे यहाँ पर क्रेडिट है ना, इंटरेस्ट रेट बढ़ने के बावजूद भी अच्छा खासा चल रहा है। ये एक अपने आप में थोड़ा सा कंसर्निंग पॉइंट भी बन जाता है कि हमारी इकोनॉमी में एक डिस्ट्रेस का पॉइंट है कि महंगाई आपके कंट्रोल में आ रही है, चलो ठीक है, पर आपको उस, आपने उसको कंट्रोल करने के लिए इंटरेस्ट रेट बढ़ा रखी है। इसका मतलब लोग डिस्करेज्ड होने चाहिए ना कि नहीं लेंगे भाई, ब्याज ज़्यादा लग रहा है, पर फिर भी आपसे क्रेडिट लिया जा रहा है। That means लोगों के पास में कैश की कमी है। लोग इकोनॉमी को बुश अपनी ज़रूरतों को पूरा करने पे दो रुपया सैकड़ा, तीन रुपया सैकड़ा पर भी ब्याज ले दे दे करके और अपना लोन उठा रहे हैं। और ये चीज़ कहीं ना कहीं शो करती है कि इकोनॉमी में एक सर्कुलेशन जो प्रॉपर मेंटेन होना चाहिए वो नहीं हो पा रहा है। ठीक है, और ये बताया जा रहा है कि रिस्की जो सेगमेंट है, रिस्की सेगमेंट का मतलब जब आप लोन लेते हो, जैसे पर्सनल लोन टाइप जो सेगमेंट होते हैं वो रिस्की होते हैं, जिसमें आप कोलेटरल नहीं लेते हो, केवल कॉन्फिडेंस बेसिस पे लोन देते हो। तो ऐसे में इस तरीके के क्रेडिट है ना वो बढ़ रहे हैं और इस पर ध्यान देना ज़रूरी है, क्योंकि अगर कहीं पर भी छोटे-छोटे सेगमेंट्स में बड़े-बड़े पर्सनल लोन्स अगर रुक गए तो उसमें फिर आप रिकवर करने के लिए कुछ भी नहीं कर पाते हो।
ठीक है, तो ये चीज़ भी कहीं ना कहीं इकोनॉमी में एक डिस्ट्रेस वाले सिचुएशन को शो करता है कि भाई मार्केट में कहीं ना कहीं पैसे की प्रॉब्लम है, लोगों को पैसों की ज़रूरत है, बट वो अपने काम को बढ़ाने के लिए फिर महंगी ब्याज पर भी ले, ले रहे हैं, पर ले रहे हैं वो कैसे भी करके। ठीक है, फिर आगे बात की जाए लेंडिंग सेगमेंट की, आरबीआई जो है वो अपनी तरफ से रेगुलेटरी मेजर्स है वो ले ही रहा है। मैं आपको बता चुका हूँ ऑलरेडी कि हायर रिस्क वेटेड रेशो है उसको बढ़ा रहा है लगातार, कि किस तरीके से आप लोन दे रहे हो तो लोन जितना दिया जा रहा है उसका एक पर्टिकुलर परसेंटेज आपको स्टोर करके अपने पास में रिजर्व में रखना पड़ेगा, कल को ना अगर प्रेशर आए तो। इकोनॉमी की फोरकास्टिंग बताई दी मैंने, साढ़े छः से सात परसेंट कर दी, यही चीज़ें यहाँ पे बताई जा रही है। बट ओवरऑल देखा जाए ना तो इंडिया फिर भी, फिर भी वर्ल्ड की बड़ी इकोनॉमीज़ में सबसे बढ़िया परफॉर्म करती हुई इकोनॉमी दिखाई दे रही है। मॉनेटरी और फिस्कल पॉलिसी दोनों साथ मिलकर के काम कर रही हैं और करती रहें, ठीक रहेगा। देखो हमेशा इकोनॉमी स्टेबल हो ऐसा तो सोचना मत, चलती रहती है प्रॉब्लम्स, हमेशा चलती रहती है, कभी ऊपर कभी नीचे। ऊपर जा रहे हो तो कुछ कमियां हैं, नीचे जा रहे हो तो कुछ अच्छाइयाँ भी रहती हैं, वो सीन है। तो मेरी तरफ से मैंने अप्रोच किया अच्छे से समझाने की, आई होप आपको अच्छा लगा होगा आर्टिकल। ठीक है, डिस्कशन को यहीं ख़त्म करते हैं। Thank you very much.